जय श्री गणेश, जय श्री हरि। 9 मार्च दिन शनिवार, फागुन मास चल रहा है और फागुन मास में महाशिवरात्रि में हम लोग शिव पुराण का अध्याय का श्रवण करते हैं या तो पाठन करते हैं, इससे संपूर्ण फल की प्राप्ति होती है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके लाइक और कमेंट करके हर हर महादेव लिखा कीजिए। फागुन मास में शिव महापुराण के साथ साथ हम लोग को श्री हरि की कृपा भी प्राप्त हो, इसके लिए हम लोग को नारायण कवच और गजेंद्र स्तोत्रम का पाठ अवश्य सुनना चाहिए। आप सभी भक्तों को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने मेरे वीडियो को इतना प्यार दिया है और इतना कमेंट्स करके और इतने सब्सक्राइब किए हैं। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। ईश्वर से प्रार्थना है कि सभी भक्तों पे अपनी आप कृपा बनाए रखिएगा। आज हम लोग बांके बिहारी की दूसरी पौराणिक और चमत्कारी कथा सुनेंगे। पुरानी बात है, वृंदावन में बांके बिहारी जी के मंदिर में रोज गोसाई जी बड़े भाव से सेवा करते थे। वो रोज बिहारी जी की आरती करती, भोग लगाते और उन्हें शयन कराते थे। फिर अंत में रोज चार लड्डू भगवान के बिस्तर के पास रख देते थे। उनका ये भाव था कि यदि रात में बिहारी जी को भूख लगेगी तो वह उठकर क्या खाएंगे, और जब वे सुबह मंदिर के पट किवाड़ खोलते थे तो भगवान के बिस्तर पर प्रसाद बिखरा हुआ मिलता था। इसी भाव से वे रोज ऐसा करते थे और आज भी इसी भाव से बिहारी जी की सेवा की जाती है। एक दिन बिहारी जी को शयन कराने के बाद वे चार लड्डू रखना भूल गए। उन्होंने पट बंद कर दिया और अपने घर चले गए। रात में करीब एक दो बजे जिस दुकान से वे बूंदी के लड्डू आते थे, उन बाबा की दुकान खुली थी। वे घर जाने ही वाले थे, तभी एक छोटा सा बालक आया जिसकी मोटी मोटी कजरारी आंखें हैं और घुंघराले बाल हैं, सुंदर श्याम वर्ण है। वो बालक कहता, बाबा ओ बाबा, तुम मोको बूंदी के लड्डू दे। बाबा ने कहा, लाला लड्डू तो सारे ख़त्म हो गए, अब तो मैं ये दुकान बंद करने जा रहा हूँ, तू कल आ जाना, जितने कहेगा उतने लड्डू तेरे को दूंगा। बालक बोला, बाबा एक बार आप अंदर जाकर देखो ना, आपके पास चार लड्डू रखे हैं। उसकी हट करने पर बाबा ने आकर जाकर देखा तो उन्हें वे चार लड्डू मिल गए, क्योंकि वे आज मंदिर नहीं गए थे और बिहारी जी के लिए वही लड्डू बनाकर रख रखे थे। बाबा ने उसे लड्डू दिया और कहा, बालक पैसे दो। बालक ने कहा, मेरे पास तो पैसे नहीं हैं, आप ये मेरा सोने का कंगन रख लो, सुबह मेरे बाबा आपसे कंगन लेंगे और पैसे देंगे। बाबा ने कहा, लाला पैसे नहीं हैं तो कोई बात नहीं, मैं कल तुम्हारे बाबा से ही पैसे ले लूँगा। पर बालक नहीं माना, उसने लड्डू लिए और कंगन दुकान में फेंक कर भाग गया। सुबह जब पुजारी ने पट खोला, उन्होंने देखा कि बिहारी जी के हाथ में कंगन नहीं है।
सोचते हैं कि ऐसा लगता है कि बिहारी जी का कंगन चोरी हो गए। फिर देखते हैं कि यहाँ बूंदी के लड्डू कैसे कैसे बिखरे पड़े हैं। मैं तो लड्डू रखना ही भूल गया था। थोड़ी देर में ये बात सारे मंदिर में फैल गई कि बिहारी जी के कंगन चोरी हो गए। सारे वृंदावन में हल्ला हो गया और बांके बिहारी के कंगन चोरी कर लिए गए। जब उस दुकानदार को इस बात का पता चला तो तुरंत उन गोसाई जी के पास आया और कहा कि भैया, क्या ये ही कंगन है? गोसाई जी ने तुरंत पहचान लिया और कहा, हाँ भैया, यही कंगन है, तुम्हारे पास कैसे आए? दुकानदार बोला कि कल रात आप बिहारी जी के शयन सोने के समय में बूंदी के लड्डू रखना भूल गए थे ना? गोसाई जी ने कहा, हाँ भाई, मैं भूल तो गया था, पर बात क्या है, आप बताइए ना। दुकानदार ने कहा कि रात को एक छोटा सा बालक मेरी दुकान पर आया और बूंदी के लड्डू के लिए कंगन फेंक कर चला गया और लड्डू लेके चला गया। जैसे ही गोसाई जी ने ये बात सुनी तो उनकी आंखों से आंसू आने लगे। बोले, बिहारी जी खुद आपके पास लड्डू लेने के लिए आए, आप धन हैं। और, और खुद के मन में आया, हाय हाय, मैं कैसे लड्डू रखना भूल गया, मैं इतना स्वार्थी कैसे हो गया। फिर दुकानदार से कहती हैं कि भैया, जो बालक आपकी दुकान पर लड्डू लेने आया था वह कोई और नहीं, अपना सांवरा सलोना बांके बिहारी कृष्ण जी हैं। इसी तरह से भगवान आज भी वृंदावन में रोज लीला करते हैं और भगवान कहते हैं, यदि भक्ति में भक्त कोई सेवा भूल भी जाता है तो मैं इसे खुद पूरा कर लेता हूँ। जय हो बांके बिहारी की, जय हो लीलाधारी की। अगर आपको बांके बिहारी से संबंधित कथा पसंद आई तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट्स में जय श्री राधे राधे करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हो, जय हो। हर हर महादेव। शिव पुराण का अध्याय 20 और 21। ब्रह्मा जी का शिव की क्रोध अग्नि को वाड वन की संज्ञा दे समुद्र में स्थापित करके संसार के भय को दूर करना, शिव के विरह से पार्वती का शोक तथा नारद जी के द्वारा उन्हें तपस्या के लिए उपदेश पूर्वक पंचाक्षर मंत्र की प्राप्ति। ब्रह्मा जी कहते हैं, हे नारद, जब भगवान रुद्र के तीसरे नेत्र से प्रकट हुई अग्नि ने कामदेव को शीघ्र जलाकर भस्म कर दिया, तब वह बिना किसी प्रयोजन के ही प्रज्वलित हो सब ओर फैलने लगी। इससे चराचर प्राणियों सहित तीनों लोकों में महान हाहाकार मच गया। तात संपूर्ण देवता और ऋषि तुरंत मेरी शरण में आए। उन सबने अत्यंत व्याकुल होकर मस्तक झुका दोनों हाथ जोड़ के मुझे प्रणाम किया और मेरी स्तुति करके वह दुख निवेदन किया। वह सुनकर मैं भगवान शिव का स्मरण करके उसके हेतु का भली भांति विचार कर तीनों लोकों की रक्षा के लिए विनीत भाव से वहाँ पहुँचा। वह अग्नि ज्वालामालाओं से अत्यंत उदित हो जगत को जला देने के लिए उद्यत थी, परंतु भगवान शिव की कृपा से प्राप्त हुए उत्तम तेज के द्वारा मैंने उस उसे तत्काल स्तंभित कर दिया। मुने, त्रिलोकी के को दग्ध करने की इच्छा रखने वाली उस क्रोधमय अग्नि को मैंने एक ऐसे घोड़े के रूप में प्रेरित कर दिया जिसके मुख से सौम्य ज्वाला प्रकट हो रही थी। भगवान शिव की इच्छा से वह वाणव शरीर घोड़े वाली अग्नि को लेकर मैं लोकहित के लिए समुद्र तट पर गया। मुनि, मुझे आया देख समुद्र एक दिव्य पुरुष का रूप धारण करके हाथ जोड़े हुए मेरे पास आया। मुझे संपूर्ण लोगों के पितामह की भली भांति विधिवत स्तुति वंदना करके सिंधु ने मुझसे प्रसन्नतापूर्वक कहा, सागर बोला, सर्वेश्वर ब्राह्मण, आप यहाँ किस लिए पधारे हैं? मुझे अपना सेवक समझकर इस बात को प्रीतिपूर्वक कहिए। सागर की बात सुनकर भगवान शंकर का स्मरण करके लोक हित का ध्यान रखते हुए मैंने उससे प्रसन्नतापूर्वक कहा, तात समुद्र, तुम बड़े बुद्धिमान हो और संपूर्ण लोगों के हितकारी हो। मैं शिव की इच्छा से प्रेरित हो हार्दिक प्रीतिपूर्वक तुमसे कह रहा हूँ, ये भगवान महेश्वर का क्रोध है जो महान शक्तिशाली अश्व के रूप में यहाँ उपस्थित है। ये कामदेव को दत्त करके तुरंत ही संपूर्ण जगत को भस्म करने के लिए उद्यत हो गया था। ये देख पीड़ित हुए देवताओं की प्रार्थना से मैं शंकर इच्छावश वहाँ गया और इस अग्नि को स्तंभित किया। फिर इसने घोड़े का रूप धारण किया और इसे लेकर मैं यहाँ आया। जलाधार, मैं जगत पर दया करके तुम्हें ये आदेश दे रहा हूँ, इस महेश्वर के क्रोध को जो वाड़प का रूप धारण करके मुख से ज्वाला प्रकट करता है वह खड़ा है, तुम प्रलय काल पर्यंत धारण किए रहो। सरितपते, जब मैं यहाँ आकर वास करूँगा तब तुम भगवान शंकर के इस अद्भुत क्रोध को छोड़ देना। तुम्हारा जल ही प्रतिदिन इसका भोजन होगा। तुम यत्नपूर्वक इसे ऊपर ही धारण किए रहना, जिससे ये तुम्हारी अनंत जल राशि के भीतर न चला जाए। ब्रह्मा जी कहते हैं, नारद, मेरे ऐसा कहने पर समुद्र ने रुद्र की क्रोध अग्नि रूप वाड़प को धारण करना स्वीकार कर लिया, जो दूसरे के लिए असंभव था। तदनंतर वह वाड़प अग्नि समुद्र में प्रविष्ट हुई और ज्वाला मालाओं से प्रतीत हो सागर की जल राशि का दहन करने लगी। मुने, इससे संतुष्ट चित्त चित्त होकर मैं अपने लोक को चला गया और वह दिव्य रूपधारी समुद्र मुझे प्रणाम करके अदृश्य हो गया। महामुनि, रुद्र की उस क्रोध अग्नि के भय से छूट कर संपूर्ण जगत स्वस्थता का अनुभव करने लगा और देवता तथा मुनि सुखी हो गए। नारद जी बोले, दयानिधि, मदन दहन के पश्चात गिरिराज नंदिनी पार्वती देवी ने क्या किया? वे अपनी दोनों सखियों के साथ कहाँ गई? ये सब मुझे बताइए। ब्रह्मा जी ने कहा, भगवान शंकर के नेत्र से उत्पन्न हुई अग्नि आग से जब कामदेव का दग्ध किया, तब वहाँ महान अद्भुत शब्द प्रकट हुआ, जिससे सारा आकाश गूंज उठा। उस महान शब्द के साथ ही कामदेव को दग्ध हुआ देख भयभीत और व्याकुल हुई पार्वती दोनों सखियों के साथ अपने घर चली गई। उस शब्द से परिवार सहित हिमवान भी बड़े विस्मय पड़ गए और वहाँ गई हुई अपनी पुत्री का स्मरण करके उन्हें बड़ा कलेश हुआ। इतने में ही पार्वती दूर से आती हुई दिखाई दी। वे शंभू के विरह से रो रही थी। अपनी पुत्री को अत्यंत विहाल हुई देख के शैलराज हिमवान को बड़ा शोक हुआ और वे शीघ्र ही उसके पास जा पहुँचे। वे फिर हाथ से उसकी दोनों आँखें पोंछ कर बोले, शिवा, डरो मत, रो मत। ऐसा कहकर अचलेश्वर हिमवान ने अत्यंत विहाल हुई पार्वती को शीघ्र ही गोद में उठा लिया और उसे संतावना देते हुए अपने घर ले आए। कामदेव का दाह करके महादेव जी अदृश्य हो गए थे, अतः उनकी विरह से पार्वती अत्यंत व्याकुल हो उठी थी। उन्हें कहीं भी सुख या शांति नहीं मिलती थी। पिता के घर जाकर जब वे अपनी माता से मिले, उस समय पार्वती शिवा ने अपना नया जन्म हुआ माना। वे अपने रूप की निंदा करने लगे और बोली, हाय माँ मारी गई। सखियों के समझाने पर भी वह गिरिजा कुमारी कुछ समझ नहीं पाती थी। वह सोते जागते, खाते पीते, नहाते धोते, चलते फिरते और सखियों के बीच में खड़े होते समय भी कभी कभी किंचित मात्र भी सुख का अनुभव नहीं करती थी। मेरे स्वरूप को तथा जन्म कर्म को भी धिक्कार है, ऐसा कहते हुए वह सदा महादेव जी की प्रत्येक चेष्टा का चिंतन करती थी। इस प्रकार पार्वती भगवान शिव के विरह से मन ही मन अत्यंत कलेश का करती हुई अनुभव किंचित मात्र भी सुख नहीं पाती थी। वह सदा शिव शिव का जाप किया करती थी। शरीर से पिता के घर में रहकर भी वह चित्त से पिनाक पाणी भगवान शंकर के पास पहुँच ही रहती थी, पहुँची रहती थी। तात शिवा शोक मगन हो बारंबार मूर्छित हो जाती थी। शैलराज हिमवान, उनकी पत्नी मैना तथा उनके मैनाक आदि सभी पुत्र जो बड़े उदार चेता थे, उन्हें सदा संतावना देते रहते। तथापि वे भगवान शंकर को भूल न सकी। बुद्धिमान देवेश्वर तदनंतर एक दिन इंद्र की प्रेरणा से इच्छा अनुसार घूमते हुए तुम हिमालय पर्वत पर आए। उस समय महात्मा हिमवान ने तुम्हारा स्वागत सत्कार किया और उनके फिर कुशल मंगल पूछा। दिए उत्तम आसन पर बैठे। तदनंतर शैलराज ने अपनी कन्या के चरित्र का आरंभ से ही वर्णन किया, किस तरह उसने महादेव जी की सेवा आरंभ की और किस तरह उनके द्वारा कामदेव का दहन हुआ, ये सब कुछ बताया। मुने, ये सब सुनकर तुमने गिरिराज से कहा, शिव का भजन करो, शिवा शिव का भजन करो। फिर उनसे विदा लेकर तुम उठे और मन ही मन शिव का स्मरण करके शैलराज को छोड़ शीघ्र ही एकांत में काली के पास आ गए। मुने, तुम लोक उपकारी ज्ञानी तथा शिव के प्रिय भक्त हो, समस्त ज्ञानवानों के शिरोमणि हो। अतः काली के पास आ उसे संबोधित करके उसी के हित में स्थित हो उससे सादर तुम शैलेश्वर भगवान ये सत वचन बोले। नारद जी ने कहा, काल के तुम मेरी बात सुनो, मैं दयावश सच्ची बात कह रहा हूँ। मेरा वचन तुम्हारे लिए सर्वथा हितकर है, निर्दोष तथा उत्तम कम वस्तुओं को देने वाला होगा। तुमने यहाँ महादेव जी की सेवा अवश्य की थी, परंतु वह बिना तपस्या के गर्वयुक्त होकर की थी। दीनों पर अनुग्रह करने वाले शिव ने तुम्हारे उसी गर्व को नष्ट किया है। शिवे, तुम्हारे स्वामी महेश्वर विरक्त और महायोगी हैं। उन्होंने केवल कामदेव को जलाकर जो तुम्हें सकुशल छोड़ दिया है, उसमें यही कारण है कि भगवान भक्त वत्सल हैं। अतः तुम उत्तम तपस्या में संलग्न हो, चिरकाल महेश्वर की आराधना करो। तपस्या से तुम्हारा संस्कार हो जाने पर रुद्रदेव तुम्हें अपनी सहधर्मी बनाएंगे और तुम भी कभी उन कल्याणकारी शुभ का शंभु का परित्याग नहीं करोगे। देवी, तुम हठपूर्वक शिव को अपनाने का यत्न करो। शिव के सिवा दूसरे किसी को अपना पति स्वीकार न करना। ब्रह्मा जी कहते हैं, मुनि, तुम्हारी ये बात सुनकर गिरि राजकुमारी काली कुछ उत्साहित उल्लासित हो तुम्हें हाथ जोड़कर प्रसन्नता पूर्वक बोली। शिवा ने कहा, प्रभु, आप सर्वत्र तथा जगत का उपकार करने वाले हैं। मुनि, मुझे रुद्रदेव की आराधना के लिए कोई मंत्र दीजिए। ब्रह्मा जी कहते हैं, नारद, पार्वती का ये वचन सुनकर तुमने पंच अक्षर शिव मंत्र ओम नमः शिवाय का उन्हें नमः शिवाय का उन्हें विधि पूर्वक उपदेश किया। साथ ही उस मंत्र राज्य में श्रद्धा उत्पन्न करने के लिए तुमने उसका सबसे अधिक प्रभाव बताया। नारद, तुम बोले, देवी, इस मंत्र का परम अद्भुत प्रभाव सुनो।
इसकी श्रवण मास से भगवान शंकर प्रसन्न हो जाते हैं। ये मंत्र सब मंत्रों का राजा और मनोवंशित फल देने वाला है। भगवान शंकर को बहुत ही प्रिय है तथा साधक को भोग और मोक्ष देने में समर्थ है। सौभाग्यशालिनी इस मंत्र का विधि पूर्वक जप करने से तुम्हारे द्वारा आराधित हुए भगवान शिव अवश्य ही और शीघ्र तुम्हारी आंखों के सामने प्रकट हो जाएंगे। शिवे शौच, संतोष आदि नियमों में तत्पर रह के भगवान शिव के स्वरूप का चिंतन करते हुए तुम पंच अक्षर मंत्र का जप करो। इससे आराध्य देव शिव शीघ्र ही संतुष्ट होंगे। साध्वी, इस तरह तपस्या करो। तपस्या से महेश्वर वश में हो सकते हैं। तपस्या से ही सबको मनोवांछित फल के प्राप्त फल की प्राप्ति होती है, अन्यथा नहीं। ब्रह्मा जी कहते, नारद, तुम भगवान शिव के प्रिय भक्त और इच्छानुसार विचरने वाले हो। तुमने काली से उपयुक्त बात कहकर देवताओं के हित में तत्पर हो स्वर्ग लोक को प्रस्थान किया। तुम्हारी बात सुनकर उस समय पार्वती बहुत प्रसन्न हुई। उन्हें परम उत्तम पंच अक्षर मंत्र प्राप्त हो गया था। जय हो हर हर महादेव। अगर आपको शिव पुराण का पाठ पसंद आया हो तो कमेंट्स में हर हर महादेव और चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आशा करते हैं कल का भी आप शिव पुराण का अध्याय अवश्य सुनेंगे, क्योंकि संपूर्ण कथा सुनने से संपूर्ण कथा का फल प्राप्त होता है। हर हर महादेव।